Hello students, आज हम यह देखेंगे कि plants के uses क्या है So plants are useful to us in many ways Plants हमारे लिए बहुत तरीकों से useful है First जो चीज हमें plants से मिलती है वो है food So plants give us food कौन-कौन से food items है जो हमें plants से मिलते हैं Plants are major sources of food हमारे food का major part है, जो main part है जो भी हम दिन भर खाते पीते हैं उनमें से most of the things हमें plants से मिलती है We get most of our food from plants हमारे food का जादा तर हिस्सा हमें plants से मिलता है देखी वस following food items अब कौन-कौन से चीज़े हैं जो हमें plants से मिलती है कौन-कौन से food items हैं जो हमें plants से मिलते हैं First thing है cereals Cereals means anaj जिन से हम रोटी बनाते हैं चावल, गेहूं यह सब क्या है? Cereals We get cereals such as rice, wheat, maize and sorghum from plants अब कौन-कौन से cereals का यह example दिया गया है जैसे rice, wheat, गेहूं, चावल, मका या जवार यह सारी चीजे हैं जो हम अपनी जिन से हम रोटी बनागर खाते हैं तो यह सारी चीजे हमें कहां से मिल रहे हैं? Plants से Second food item जो हमें plant से मिलता है That is pulses Pulses का मतलब है dal तरह तरह की dalे हम खाते हैं खाने में वो सारी हमें कहां से मिलते हैं? Plants से So we get pulses such as gram, pea, lentin and pigeon pea from plants अब मतर, चना, अरहर यह सारी चीजें जो दाले हैं जिन्हें हम बना कर खाते हैं यह भी सारे हमें plant से ही मिलती हैं तीसरी जो चीज है कहाने में हम यूज करते हैं वो है spices Spices means masala So plants give us spices like chili, turmeric, pepper and coriander हम जो भी सबजी में masala डारते हैं लाल मिर्चुई, हल्दी पाउडर हुआ, काली मिर्चुई, धनिया पाउडर यह सब हमें कहां से मिलते हैं? Plants से ही मिलते हैं Fourth food item जो हम plants से लेते हैं वो है fruits and vegetables जो green vegetables है, fruits हैं वो भी किस सोर से मिलते हैं? Plants से So plants give us fruits like apple, guava, etc. And vegetables like spinach, cauliflower, etc. अब यहां पर fruits की बहुत लंबी list हैं, बट यहां पर हमें यह example दिये गए हैं कि जैसे apple हुआ, guava हुआ, यह सारे plants, यह fruits हमें plants से मिलते हैं और vegetables like पालक, गोभी, आलू, प्याज, यह सब भी plants से ही मिलते हैं इन सर्क के अलावा, जो हम cooking oil यूज करते हैं, cook करने के लिए अपने food को वो भी हमें कहां से मिलते हैं, plants से अब वो plants के seed जो होते हैं, छोटी-छोटी जो beach होते हैं, उनमें से निकाला जाता है So oil, we get oils like mustard, sunflower and groundnut from plants जैसे सर्सों का तेल हुआ, sunflower का oil हुआ, moon clay का तेल हुआ, यह सभी हमें plant से ही मिलते हैं, फिर हम उनसे तेल निकालते हैं तो mustard जो सर्सों हैं, पहले वो सर्सों की छोट-छोटी बीज होते हैं, उनको piece कर उनका तेल निकाला जाता है इसी तरीके से, जो sunflower के seeds हैं, जो moon clay के बीज हैं, उनसे हम oil निकालते हैं और जो अगले item हमें food item मिलता है, plant से हैं, वो है beverages Beverages का मतलब होते हैं, पीने के लिए जो हम चीजें use करते हैं तो हर घर में tea और coffee का use बहुत होता है, तो यह सारी चीजें भी हमें plant से मिलती हैं So we get beverages like tea and coffee from plants हमें जो पीने के लिए हम चीजें use करते हैं, जैसे चाई और coffee वो भी हमें plant से ही मिलती है चाई को हम चाई पती कहते क्यों है, क्योंकि वो किसी plants की leaf से बनाई जाती है और जो coffee है, वो किसी plant के bean से बनाई जाती है, bean मतलब बीजों से बनाई जाती है Now come to the next thing, जो हमें plant से मिलती है अब तक तो हमने देखा कि food items हमें कौन कौन से मिलते हैं अब हम देखते हैं कि food items के अलावा plants हमारे लिए क्यों useful है So second heading is, plants give us fibers Fibers वो चीज है, वो धागे को कहते हैं fiber जब कपड़ा बनता है, उससे पहले उस कपड़े को बनाने के लिए धागा बनाया जाता है वो धागा किस चीज से बनता है, या कौन से plant के से प्राप्त होता है, मिलता है, वो हम यहाँ देखेंगे So we get fibers such as cotton and jute from plants हमें कुछ plants से धागा भी मिलता है, जैसे cotton, cotton मतलब रूई अब रूई का जो हम fruit है, जब वो खिल जाता है, उसमें से white color की रूई हमें मिलती है उस रूई से धागा बनाया जाता है, फिर उस धागे से कपड़ा बनाया जाता है वैसे ही जूट का plant होता है, जूट के plant में से भी धागे निकाले जाते हैं फिर उनको बुन कर उनसे रसियां, बोरियां और इस तरह के bags बनाया जाते हैं इनको जूट पैक कहा जाता है तो कपड़े और bags बनाने के लिए हमें जो fibers मिलते हैं, वो भी हम plant से ही लेते हैं और आगे जो बहुत important चीज है wood, लकड़ी, लकड़ी भी हमें plant से ही मिलती है So plants give us wood, wood from trees is used to make furniture and to construct houses अब wood का use क्या था है हमाई life में, कि जितने भी furniture हम घर में use कर रहे हैं, वो wood के बने हैं या कहीं कहीं पुरे घर को बनाने के लिए wood का use किया जाता है, लकड़ी के घर भी बनाए जाते हैं After that, plants give us medicines, plants में दवायां भी देते हैं Some plants like neem, tulsi and eucalyptis are used to make medicines कुछ plants ऐसे होते हैं, जिनका रस बहुत ही काम का होता है, बहुत ही बिमारियों को खत्रम करने वाला होता है उन plants को use हम करते हैं, दवायां बनाने में जिसे neem का जो use किया जाता है, वो skin से related जो भी problems हैं, उनको ठीक करने में किया जाता है Tulsi का use हमारे सर्दी जुकाम को कम करने में किया जाता है Eucalyptis का जो oil होता है, उसका use होता है, दर्द के लिए जो भी tubes या creams बनती है या फिर जो wicks जिसे हम use करते हैं सर्दियों के दिनों में, उसमें भी इसका oil पढ़ता है जो कि हमारे nose को open करने में help करता है Then plants give us paper, rubber and gum ये चीज़ें तो हम daily life में use करें, बट इनके अलावा भी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हम use करते हैं और वो भी कहीं न कहीं हमें plant से मिलती है जैसे paper आप daily life में paper use कर रहे हैं, उस paper को बनाने के लिए बहुत से trees को cut किया जाता है फिर उन trees से paper बनाया जाता है वैसे ही rubber, rubber भी एक plant के अंदर से white color का एक liquid निकलता है एक दूद सा निकलता है एक plant में जिसे rubber plant कहते हैं, उस दूद को इकठा करके जमा कर rubber बनाया जाता है वैसे ही कुछ plants होते हैं जिनके अंदर से गौंद निकलता है उस गौंद को इकठा करके फिर बेचा जाता है इस तरह से paper, rubber और gum बनाने के लिए plants का use किया जाता है ये सब तो चीज़े हुई जो हम direct ले रहे हैं बट कहीं न कहीं एक ऐसी चीज़ भी हमें plant देते हैं जो ना हमें दिखाई देती हैं ना हमें पता चलता है कि वो plant से आ रही है वो है oxygen, oxygen मतलब वो gas जिसे हम अपनी सांस में अंदर लेते हैं और जिसकी वज़े से हम आज जिन्दा हैं उस gas को भी कौन हमें देता है, वो है plants plants make the air clean plants हवा को साफ करने का भी काम करते हैं वो किस तरह से करते हैं? plants take in carbon dioxide and give out oxygen plants हवा में जो भी carbon dioxide फैली हुई है जो कि एक खराब gas है, हमारे लिए इंसानों के लिए और जानरों के लिए खराब है उस gas को plants क्या करते हैं? अपनी अंदर ले लेते हैं और उसको साफ करके oxygen को वापस छोड़ देते हैं और वो oxygen क्या है? हमारे लिए useful है इस तरह से खराब हवा को वो यूज करते हैं और साफ हवा को छोड़ देते हैं In this way, they make the air clean इस तरह से वो हवा को साफ करते रहते हैं और clean air helps us to stay healthy and fit और ये साफ हवा ही हमारे को हमें healthy और fit बनाए रखती है इस तरह से plants के कुछ छोटे मोटे अगर हम देखें तो बहुत सारे use हैं और कहीं न कहीं plants का होना हमारी life में बहुत जरूरी है अब बात आती है plants की leaves की leaves plants के लिए क्या करती है Leaves are one of the most important part of a plant Leaves plant का बहुत ही important part है जिस तरह से एक plant में roots होनी चाहिए branches होनी चाहिए वैसे ही plants में अगर leaves नहीं है तो plant जिन्दा नहीं रह सकता They are often called the kitchen of the plant यह जो leaves है इनको plant के लिए kitchen कहते है जैसे हमारे घर में kitchen में खाना बनता है वैसे ही plants का जो सारा food है वो kitchen में बनता है और वो kitchen क्या है? इनकी leaves As they prepare food क्योंकि वहाँ पर खाना बनाया जाता है leaves में खाना बनता है इसलिए उनको kitchen of the plant भी कहते है leaves of the plants are usually green in color plants की जो leaves है वो अकसर हरे रंग की ही होती है They are green due to the presence of a pigment called chlorophyll और plants की leaves का color हमेशा हरा ही क्यों होता है क्योंकि उसमें एक हरे रंग का रंग होता है जिसे हम chlorophyll के नाम से जानते हैं However, different plants have different type of leaves हर plant की अलग अलग type की leaves होती है They differ in their shapes and sizes और उनकी shape और sizes भी अलग अलग होते हैं तो next video में हम यह देखेंगे कि plants की leaves है वो किस-किस size की होती है और किस shape की होती है और वो किस तरह एक दूसरे से different होती है So, thank you so much